नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे इस चैनल में। विद्यार्थियों, आप सभी को पता है राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड का कक्षा दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट जारी हो चुका है। तो विद्यार्थियों, अब सबसे बड़ी समस्या आ रही है कि बहुत सारे विद्यार्थियों के रिजल्ट में एक्स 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 जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऐसा लिखा हुआ आ रहा है। इसका क्या मतलब है? क्या आप पास हुए हैं या फेल हुए हैं या क्या वजह है इसकी, क्यों ऐसा लिखा आ रहा है? तो आप अगर इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखिए ध्यान से। विद्यार्थियों, आप सभी को मैं बता देता हूं, अगर आपके रिजल्ट में भी, चाहे आप दसवीं के हैं या बारहवीं के, आपके रिजल्ट में भी ऐसा लिखा हुआ आ रहा है तो इसका एक ही कारण है कि आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड में पास होने के लिए पांच विषय में पास होना पड़ता है। अगर आपने चार सब्जेक्ट ली हैं, कितनी विद्यार्थियों, अगर आपने चार सब्जेक्ट ली हैं और आप चार में पास हैं, फिर भी आपके रिजल्ट में एक्स एक्स लिखा हुआ आ रहा होगा। चलिए मैं आपको आराम से दिखाता हूँ, आप सभी देखिए यहाँ पर आपको बिल्कुल देखिए साफ साफ लिखा मिल जाएगा। अगर आपको ये देखना है आपकी आंखों से तो आप गूगल पर जाइए और Most exam लिख करके, क्या लिख के, Most exam लिख करके आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी विस्तार रूप से बताई दी जाएगी। आप देख सकते हो यहाँ पर अगर आपके रिजल्ट में ऐसा एक्स एक्स लिखा आ रहा है तो देखिए विद्यार्थियों इसका क्या कारण है, आप इसको पढ़ सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर पढ़ के बता देता हूँ। देखिए देखिए इस विद्यार्थी के रिजल्ट में एक्स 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 लिखा हुआ दिखाई देगा। इस विद्यार्थी ने बारहवीं कक्षा में चार सब्जेक्ट लिए थे और चारों में वो पास हो गया है और उसमें पी लिखा हुआ आ रहा है। जबकि विद्यार्थियों, बारहवीं में पास होने के लिए आपके पास में पांच सब्जेक्ट होना चाहिए। अगर आप पांच सब्जेक्ट में पास नहीं हैं तो आपके रिजल्ट में ऐसा लिखा आएगा। तो आपके रिजल्ट में भी ऐसा लिखा हुआ आ रहा होगा। अगर और कोई कारण है तो आप कमेंट करके बताइए, उसका समाधान आपको जल्द ही बता दिया जाएगा। धन्यवाद विद्यार्थियों।